हेलो फ्रेंड्स, तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा था लूफी पायलट्स की मुलाकात हो जाती है राइजो से, और आइए अब शुरू करते हैं। लूफी और उसका पूरा क्रू ये सुनकर हैरान रह जाता है कि मोमो के पिताजी ने गोल्ड डी रॉजर के साथ लाफ टेल तक सफर किया है। जिसके बाद निको रोबिन बोलती है इसका मतलब मोमो के पिताजी को भी दुनिया की सच्चाई के बारे में पता था रेली की तरह। इसके बाद वॉइड सेंचुरी के बाद वर्ल्ड गवर्नमेंट का निर्माण हुआ और आज तक वर्ल्ड गवर्नमेंट पूरी दुनिया के ऊपर राज करती हुई आ रही है। जिसके बाद जोरो बोलता है कि इसका मतलब काइडो ने तुम्हारे ऊपर इसलिए हमला किया क्योंकि उसे लगता है कि कुजुकी ओडिन ने तुम्हें जरूर एडवेंचर के बारे में या फिर उस राज के बारे में बताया होगा। जहां पर किनेमोन बोलता है कि तुम बिल्कुल ठीक बोल रहे हो, लेकिन हमें कुछ नहीं पता है और अगर पता भी होता तो हम किसी को कुछ नहीं बताते। कांजूरो बोलता है कि हमें पता है या नहीं पता है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो लोग हमें फिर भी जान से मार देंगे। हमें जिसे बचाना था उल्टा उसी ने हमें बचाया है। ये चीज हमारे ऊपर शर्मिंदगी लेके आती है, लेकिन उनके आखिरी शब्दों के वजह से हम लोग आज तक जीते हुए आ रहे हैं। और उनके आखिरी शब्द थे वानो के दरवाजे खोल दो। जिसके बाद ब्रुक समझाता है कि इसका मतलब क्या है। दोस्तों वानो कंट्री ने बाहरी दुनिया से सारे कनेक्शन काट दिए हैं, यानी कि कोई भी इंसान बाहर से अंदर नहीं आ सकता है और कोई भी इंसान अंदर से बाहर नहीं जा सकता है। लेकिन कुजुकी ओडिन ने फैसला किया कि वो वानो के दरवाजे खोल देंगे। इसके बाद किनेमोन बोलता है कि अगर हमें काइडो को हराना है तो हमें बहुत बड़ी ताकत की जरूरत पड़ेगी। मिंक ट्राइब तो लड़ने के लिए शुरुआत से ही तैयार होती है, लेकिन बाद में किनेमोन लूफी और लॉ से बोलता है कि क्या आप दोनों हमारी मदद करेंगे वानो के शोगन और काइडो को जान से मारने के लिए, लेकिन लूफी हाथ मिलाने से मना कर देता है। ऊसोप, फ्रैंकी, नामी, ब्रुक, इन्हें लूफी का फैसला बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, लेकिन तभी लूफी मोमो से बोलता है कि तुम बस खड़े होकर रो रहे हो, तुम इनके खास आदमी हो, तुम मुझसे आके बात करोगे। इसके बाद मोमो रोता हुआ लूफी के पास आता है और उसका छोटा सा बैकग्राउंड दिखाया जाता है जिसमें वो रो रहा होता है, चारों तरफ आग लगी होती है। वो बोलता है कि मम्मी, लेकिन वहां पर एक आवाज आती है कि सब लोग भागो और वहां पर काइडो खड़ा होता है। फिर मोमो लूफी से निगाहें मिला के बोलता है कि मैं काइडो को हराना चाहता हूं क्योंकि उसने मेरी मां को मारा है, मैं उससे अपने माता पिता का बदला लेना चाहता हूं, लेकिन मेरी बॉडी छोटी है और मैं ये काम अकेले नहीं कर सकता हूं, तो मैं चाहता हूं कि तुम मेरा साथ दो।
बस फिर क्या था, लूफी उसका साथ देने को राजी हो जाता है और यहां पर एक नई अलायंस बन जाती है। वांडा बोलती है कि आज का दिन कितना अच्छा है, डॉग स्टॉर्म और कैट वाइपर ने हाथ मिला लिया है। पेड्रो बोलता है कि तुम बिल्कुल सही कह रही हो, डॉग स्टॉर्म और कैट वाइपर ने हाथ मिला लिया है, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। मैंने सुना है कि पहले ये दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, लेकिन ये एक लंबी जर्नी से आए जिसके बाद ये एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए। इसके बाद हमें लूफी दिखाया जाता है। लूफी बोलता है कि mink tribe, samurai, Luffy pirates, Law, हम चारों ने हाथ मिला लिया है और हमारा एक ही एम है, वो है काइडो को मारना। और हाँ, तुम लोग कभी भी अपना सर मत झुकाना और ना ही कभी घुटनों पर बैठना, क्योंकि हम चारों ने अलायंस बना ली है और अलायंस का मतलब होता है दोस्त, तो तुम सब मेरे दोस्त हो। और हाँ, मेरी एक कंडीशन भी है। कीनेमोन बोलता है कि वो क्या है? लूफी बोलता है कि देखो, मेरा एक दोस्त मेरे साथ नहीं है, तो पहले मैं उसे बचाने जाऊंगा, उसके बाद ही हम लोग बैटल करेंगे। जिसके बाद डॉग स्टॉर्म बोलता है कि तुम सांजी की बात कर रहे हो? लूफी बोलता है कि हाँ, मैं उसी की बात कर रहा हूं, मैं उसे बचाने जाऊंगा क्योंकि वो अकेला ही हजार लोगों के बराबर है। ज़ोरो बोलता है कि मैं दो हजार लोगों के बराबर हूं। इसके बाद जैक प्लानिंग बनाता है कि वो इस बार मिंक ट्राइब को नहीं, वो जुनेशा को ही जान से मार देगा। इसके बाद हमें दिखाया जाता है लूफी जो कि कैट वाइपर से बोलता है कि क्या तुम शैंक्स को जानते हो? कैट वाइपर बोलता है कि हाँ, मैं शैंक्स को जानता हूं। जिसके बाद लूफी सबसे पूछता है क्या तुम सब शैंक्स को जानते हो? तो डॉग स्टॉर्म बोलता है कि हाँ, हम सब शैंक्स को जानते हैं क्योंकि मैं और कैट वाइपर हम दोनों रॉजर के साथ ट्रैवल कर चुके हैं। ये सुनकर लूफी एकदम हैरान रह जाता है। तो लूफी बोलता है कि क्या तुम दोनों रॉजर के क्रू मेंबर थे? डॉग स्टॉर्म बोलते हैं कि हाँ, तुम बोल सकते हो, लेकिन हम लोग शैंक्स और बगी की तरह अप्रेंटिस थे क्योंकि हम लोग व्हाइट बियर्ड के साथ भी ट्रैवल कर चुके थे। फिर बाद में ओडिन सर जो है रॉजर को ज्वाइन कर लेते हैं, तो हम दोनों रॉजर के साथ भी ट्रैवल कर चुके हैं। लेकिन किनेमोन, कांजूरो और राइजो ने किसी की शिप पर ट्रैवल नहीं किया है। इसके बाद नामी को डर लग रहा होता है कि क्या हम लोग गलत रास्ते में जा रहे हैं, लेकिन डॉग स्टॉर्म और कैट वाइपर बताते हैं कि तुम बिल्कुल सही दिशा में जा रहे हो। फिर मोमो बताता है कि मैं भी गोल्डी रॉजर की शिप में ट्रैवल कर चुका हूं, लेकिन उस टाइम में बच्चा था। इसके बाद डॉग स्टॉर्म बोलता है कि देखो, अब हमें बहुत बड़ी लड़ाई लड़नी है, तो हमें प्रिपरेशन करनी शुरू कर देनी चाहिए। तो जहां पर किनेमोन बोलता है कि मैं वानो में और समुराई को इकट्ठा करूंगा जो हमारी तरफ से लड़ाई करेंगे। और इसके बाद कैट वाइपर बोलता है कि मैं जा रहा हूं ढूंढने व्हाइट बियर्ड के first division commander Marco the Phoenix को। मार्को का नाम सुनकर वहां पर सारे लोग खुश हो जाते हैं। सब लोग बोलते हैं कि वाह कैट वाइपर तुम उसके दोस्त हो, ये सुनकर तो बहुत ही अच्छा लगा और अगर वो हमें बैकअप देता है तो वो बहुत ही कमाल का होगा। लेकिन लूफी को याद नहीं आ रहा होता है कि मार्को कौन है। तो चॉपर बोलता है कि उसने बहुत ही रेयर फ्रूट खाया है, तुम्हें याद आया? उसोप बोलता है कि तुम्हारी उससे मुलाकात मरीन फोर्ड में हुई थी। फिर निको रोबिन बोलती है कि उसकी शकल पाइनएप्पल जैसी है और लूफी को याद आ जाता है। लूफी बोलता है कि वो तो बहुत ही ताकतवर है और मैं उससे मिलना चाहता हूं और उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। इसके बाद कैट वाइपर बताता है कि मार्को की बैटल ब्लैक बियर्ड के पूरे क्रू से हुई थी और वहां पर मार्को हार गया था और उसके बाद से उनके कमांडर्स का कोई पता नहीं है। अगर मार्को जिंदा है तो मुझे पता है कि वो कहां मिलेगा। इसके बाद ये लोग फैसला कर लेते हैं कि कौन कहां जाने वाला है। किनेमोन बोलता है कि मैं वानो जाऊंगा और सारे समुराई को इकट्ठा करूंगा, लेकिन यहां जोरो बोलता है कि अगर तुम वानो जाओगे तो काइडो तुम्हें पकड़ लेगा। जिसके बाद लॉ बोलता है कि ठीक है, तुम मेरी सबमरीन में चलोगे और अगर तुम्हें पता है कि हम लोग कहां छुप सकते हैं तो इससे अच्छी बात और कोई नहीं होगी। कैट वाइपर बोलता है कि मैं मार्को को लेने जाऊंगा और लूफी जाएगा सांजी को लेने के लिए। इसके बाद मिंक ट्राइब के लोग राइजो से मिलने के लिए आते हैं, उससे अच्छे से मिलते हैं, राइजो उनका शुक्रिया अदा करता है और फिर दावत की बात होती है। लूफी दावत का मजा लेने के लिए जा रहा होता है, लेकिन नामी उसे रोक देती है और वो बोलती है कि हम लोग पहले ही दावत कर चुके हैं तो हमें चलना चाहिए सांजी को बचाने के लिए। जिसके बाद चॉपर मैदान में आता है और फिर ब्रुक मैदान में आता है, तो ये चार लोग सांजी को बचाने के लिए तैयार हो जाते हैं। इसके बाद ये लोग अपने निकलने की तैयारी करते हैं, लेकिन तभी जैक जुनेशा के ऊपर हमला कर देता है। इस हमले के दौरान पूरे आइलैंड पर अफरा तफरी मच जाती है और तभी लूफी को एक अजीब सी आवाज आती है कि क्या तुम मुझे सुन सकते हो, क्या तुम यहीं पर हो? लूफी बोलता है कि कौन है ये, किसकी आवाज आ रही है? और तभी लूफी को पता पड़ता है कि जो वो आवाज सुन रहा है वो आवाज किसी को नहीं आ रही है, बस मोमो के अलावा, और वो आवाज होती है जुनेशा की। जुनेशा बोलता है कि अगर तुम मुझे सुन सकते हो तो तुम मुझे ऑर्डर दो। और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।